मार्केट की मूवमेंट ऑब्जर्व करने के लिए हम लोग अलग अलग प्रकार की ईएमएज या फिर स्ट्रैटेजीज को प्लान कर, करते हैं। उसके अकॉर्डिंग हम लोग लॉन्ग और शॉर्ट को प्लान करते हैं। अब लॉन्ग और शॉर्ट के अंदर इंपॉर्टेंट चीजें आ जाती है कि कब हमें एंट्री मारनी है, कब हमें एग्जिट मारना है और क्या हमारा स्टॉप लॉस होने वाला है। ये तीनों चीजों के ऊपर मैं आप लोग को आज के इस वीडियो के अंदर हेल्प करने वाला हूं कि कब आप एंट्री मारेंगे, क्या आपका स्टॉप लॉस होगा एंड उसके अकॉर्डिंग क्या आपका एग्जिट पॉइंट होना चाहिए। ये तीनों चीजें सीख जाएंगे अगर आपने आज का वीडियो देखा। और इस वीडियो के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक तरीके की चीज नहीं, मैं स्कैल्पिंग के बारे में भी बताऊंगा, उसके लिए भी स्ट्रैटेजी अलग है एंड साथ ही साथ स्विंग ट्रेड्स अगर आप लोगों को कंटिन्यू रखनी है तो स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी मेरे पास एक स्ट्रैटेजी है। तो इन दोनों के ऊपर बात करने वाले हैं। तो जरूर चाहूंगा कि वीडियो एंड तक देखें ताकि आप लोग अपने एंट्री, एग्जिट्स और टारगेट के बारे में प्रॉपर सुनिश्चित रहें जब आप एक ट्रेडिंग प्लान को सेट कर रहे हो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा। Yes, welcome back to my channel guys, this is Budhil Vyas and I hope you all are doing well and healthy too. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। तो यहां सबसे पहली चीज जो हम लोग नोटिस कर रहे हैं, इथीरियम का चार्ट हमने ओपन किया हुआ है। इंपॉर्टेंट चीज कि हमारा टाइम फ्रेम बहुत छोटा होना चाहिए फॉर स्कैल्पिंग। ये हमने स्कैल्पिंग के बारे में चर्चा करनी शुरू की है। फाइव मिनट का चार्ट है हमारा। इंडिकेटर्स के अंदर हम लोग जाएंगे और इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ आरएसआई का करने वाले स्कैल्पिंग के अंदर। आप लोग आरएसआई को यहां पर अप्लाई करेंगे। आरएसआई आपने अप्लाई की, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स यहां पर नजर आएगा, उसको अप्लाई कर दीजिए और आप लोग को ये ठीक ऐसा ही यहां पर नीचे बॉक्स बनकर आरएसआई नजर आ जाएगा। अब आरएसआई की कुछ सेटिंग्स है जो हमें करनी है, तो आप सेटिंग्स के अंदर जाएंगे और कुछ चीजों को यहां पर चेंज करेंगे। सबसे पहली चीज स्टाइल के अंदर आएंगे, अपर बैंड, मिडिल बैंड और लोअर बैंड, इसके अंदर चेंजेस करेंगे। मिडिल बैंड यानी कि ये जो डॉट डॉट लाइन आ रही है आरएसआई वाले सेक्टर के बीच में, इसको रिमूव कर देने वाले। ये हमने मिडिल बैंड को रिमूव कर दिया। आरएसआई जो 70 दे रखी है बाय डिफॉल्ट, इसको हम लोग 60 करने वाले हैं। और उसके बाद यहां पर हम लोग देखेंगे लोअर बैंड, लोअर बैंड को हम लोग यहां पर 40 करने वाले हैं। उसके बाद हम लोग आएंगे इनपुट्स के अंदर और इनपुट के अंदर हम लोग आरएसआई की लेंथ 15 ही रहने देंगे और मूविंग एवरेज का टाइप ईएमए, जो भी आपकी यहां पर लेंथ हो उसको 15 कर देना और ईएमए को यहां पर मूविंग एवरेज की लेंथ भी आप लोग यहां पर 15 करने वाले हैं। जैसे ये चेंजेस अप्लाई किए आपका चार्ट कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। अब हम लोग यहां पर आरएसआई पर काम कर सकते हैं। बहुत सिंपल तरीका है कि जब जब आप लोग मूविंग एवरेज जो आरएसआई में लगाइए उसको और आरएसआई वाली लाइन को, इन दोनों को ही अंदर जाता हुआ देखें किस रेंज के अंदर, 40 टू 60 के अंदर, 40 के अंदर यहां से एंटर कर रही है लाइन, तब आप लोग एक एंट्री मार सकते हैं। दिस इज द पॉइंट जहां पर आप लोग देख रहे हैं, जैसे ये पॉइंट है आप लोग के लिए, तो यहां पर आप एंट्री मारने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम कंफर्मेशन का वेट करेंगे और चेक करेंगे कि क्या हमारी आरएसआई की लाइन भी अंदर की तरफ एंटर होती है। यस, हमारी आरएसआई की लाइन यहां पर अंदर एंटर हो गई है और इन इस इन दोनों का भी क्रॉसओवर ऑलरेडी हो चुका है। तो अब पीली वाली लाइन भी अंदर है और ये हमारी आरएसआई की लाइन दोनों अंदर है, यानी कि हमारी एंट्री कुछ इस पर्टिकुलर जोन के आसपास होती है। दिस इज द पॉइंट जहां पर हम लोग एंट्री मारने वाले हैं। This will be the point. ध्यान से देखिएगा, इस पॉइंट के ऊपर हमारी यहां पर एंट्री होती है। This is the entry point. अब जब हमने एंट्री मार ली तो हम ये नोटिस करेंगे कि उस पर्टिकुलर जोनल का जो लोवेस्ट पॉइंट रह चुका है वो क्या होने वाला है। So this is the point जो यहां पर लोवेस्ट पॉइंट नजर आ रहा है पुराने ट्रेंड के हिसाब से।
तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया, ये हमारी एंट्री हो गई। अब डिसाइड करते हैं कि एग्जिट क्या होने वाला है। अब एग्जिट के बारे में बात करेंगे तो यहां पर नोटिस करना कि कब ऐसा हो रहा है कि आपकी आरएसआई और मूविंग एवरेज, आरएसआई तो हालांकि उसी हिसाब से चलेगी, ओवरबॉट या फिर ओवरसोल्ड, दो ही चीजें होती है, लेकिन हमें मूविंग एवरेज के साथ चीजों को डिसाइड करना है। अब मूविंग एवरेज या तो आपका ये 70 वाला जो जोन है, 70, इस 70 वाले जोन तक पहुंचना चाहिए, यानी कि 60 को क्रॉस करना चाहिए, या फिर 60 के आसपास होना चाहिए। जो हमारा 60 टू 40 हमने रेंज बनाई है उस 60 के आसपास हो, या फिर और या आप लोग का 70 तक पहुंच जाना चाहिए। फिर आप लोग चीजें नोटिस करेंगे कि कब आरएसआई की लाइन वापस नीचे की तरफ आ रही हो, क्रॉस करके आरएसआई नीचे आ जाए और आपकी ईएमए ऊपर की तरफ पड़ी रहे। दिस इज द पॉइंट जहां पर यह सीन हो रहा है। ये देखिए, दिस इज द पॉइंट. इस पॉइंट के ऊपर आप देख रहे हैं कि ये आपकी आरएसआई नीचे की तरफ आ गई है क्रॉस करके और ये ऐसे चल रही है, लेकिन क्रॉस कहां पर हुआ, इस पॉइंट के ऊपर। तो हम कंफर्मेशन लेंगे एक या दो कैंडल क्लोजिंग्स होने के बाद, और जब हमें ये चीज नजर आ जाए तो हम इस चीज को नोटिस करेंगे कि हाँ अब ये कंफर्म हो गया कि आरएसआई अब वापस जल्दी से ऊपर नहीं जाएगा। इस पॉइंट के ऊपर हम लोग एग्जिट मारेंगे। दैट मीन्स कि आपने वापस प्रॉफिट इस पर्टिकुलर पॉइंट से यहां तक का प्रॉफिट ले लिया है। दिस इज द पॉइंट जितना आप लोगों ने प्रॉफिट उठाया। अब आप लोग वापस आ जाइए इस चीज के ऊपर एंड दोबारा इन सारी चीजों को नोटिस करने की अगर कोशिश करते हैं तो ये चीज कब हो रही है, जब ये, अब ये एरिया देखिए, यहां पर कहीं पर भी ईएमए आसपास नहीं है, तो हम इस पॉइंट को इग्नोर कर देंगे क्योंकि ईएमए कभी भी इस जोन पर गया ही नहीं है। जब जब ये ऊपर गया है तब तब ईएमए एकदम पास में नहीं है, तो हम इन सारी कॉल्स को इग्नोर कर रहे हैं। ऐसा पॉइंट ढूंढ रहे हैं जब जाकर के ये एकदम आसपास है। दिस इज द पॉइंट, ध्यान से देखने की कोशिश कीजिए, इस पॉइंट के ऊपर ऐसा हुआ है, इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर ये दोनों चीजें हुई कि यहां हम लोग पॉइंट ले पा रहे हैं कि ये नीचे की तरफ क्रॉस हुआ और ये अंदर की तरफ आने की कोशिश कर रहा है, यानी कि ऐसा पॉइंट जहां, जहां पर ये आपकी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और आरएसआई दोनों ही इस पॉइंट के अंदर जा चुकी हो, यानी कि this green candle is the confirmation for the short. अब यहां पर हम लोग एक शॉर्ट मारेंगे, ऊपर नहीं, यहां पर आफ्टर द कंफर्मेशन, क्योंकि मैनिपुलेशन कभी भी हो सकती है। देन एग्जिट का पॉइंट हमें कहां मिलता है, एग्जिट का पॉइंट हमें इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर मिलता है। ध्यान से देखने की कोशिश कीजिए, इस पॉइंट के ऊपर जब ये इसको क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला गया और ये लोएस्ट पॉइंट हमें नजर आया, यहां पर हमने एग्जिट मारा। This green candle after the confirmation, हम इस लो पॉइंट पर एग्जिट नहीं मार पाएंगे, हम एग्जिट यहां पर मारेंगे। इस स्ट्रैटेजी को ट्राई जरूर कीजिएगा एंड उसके अकॉर्डिंग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या ये स्ट्रैटेजी आप लोगों को समझ में आई कि नहीं आई। एग्जिट के समय के ऊपर हम जो बेस्ट पॉइंट हमें नजर आएगा जहां पर ये क्रॉस होकर अंदर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है या फिर अंदर की तरफ यहां से ऊपर से नीचे की तरफ आने की कोशिश कर रहा है, तब हम एग्जिट मारेंगे। एंड एंट्री के समय हम लोग कंफर्मेशन लेंगे कि ये दोनों लाइंस क्रॉस होकर अंदर की तरफ जा चुकी है कि नहीं, उस पॉइंट के ऊपर हम लोग एंट्री मारेंगे। चीजें समझ में आई हो तो जरूर अभी से लाइक कर दें। अब चलते हैं स्विंग ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी के ऊपर। स्विंग ट्रेडिंग के लिए आप लोग यहां पर बिटकॉइन का चार्ट ओपन कर रहे हैं। मैंने यहां पर फोर आवर्स का चार्ट ओपन किया हुआ है, दो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का इस्तेमाल किया हुआ मैंने। इंडिकेटर्स के अंदर जाएंगे आप लोग और इंडिकेटर्स के अंदर जाकर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज E M A E M A type करेंगे तो आप लोग को एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज नजर आ जाएगा। दो बार क्लिक करना है, दो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस आप लोग को ऐड कर लेनी है। जैसे ही आपने ऐड की, यहां पर आप देखेंगे कि एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 11 सेटिंग्स के अंदर जाएंगे, सेटिंग्स के अंदर जाकर चेक करेंगे 11 है कि नहीं है, बाकी कुछ भी चेंजेस नहीं कर रहे हैं। इसको ओके कर दिया और दूसरी वाली को आपने ई एम ए 50 कर देना है। दो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस का इस्तेमाल करेंगे एंड जब जब क्रॉस ओवर होता है, इस क्रॉस ओवर के ऊपर आप लोग एंट्री बनाने की कोशिश करेंगे। क्रॉस ओवर होते ही आप लोग एंट्री बनाते हैं एंड ये चेक करते हैं कि वापस ऊपर कब तक जाते रहता है और कब जाकर जो आपका बड़ा वाला एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है यानी कि 50 वाला है, क्योंकि छोटा वाला तो आपका 11 है, 50 के ऊपर कब सपोर्ट लेता है मार्केट एंड ये सपोर्ट इस जोन के आसपास ले रहा है। अब यहां पर ऑब्वियसली क्योंकि ये स्विंग ट्रेड है तो हम लोग यहां पर थोड़ा सा वेट करेंगे, चीजों को वेट करने के, चीजों को समझने के लिए। यहां पर हमारा क्रॉस ओवर हुआ और इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर जाकर वापस इसने सपोर्ट लिया, तो हम लोग यहां पर एग्जिट मारेंगे और यहां पर एंट्री मारेंगे। This will be the point जो हमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट लॉन्ग टर्म के अंदर बना करके देगा as it is a swing trade. और ये जो चीज है इसको आप ट्राई कीजिएगा। अब मैं आपको समझाता हूं कि कब ये काम करेगा। बहुत सिंपल सी चीज है, मार्केट अभी अप ट्रेंड के अंदर है। मार्केट जब जब अप ट्रेंड के अंदर हो तब इसके अंदर सिर्फ लॉन्ग की ट्रेड ट्राई करना, शॉर्ट की ट्रेड ट्राई मत करना, क्योंकि शॉर्ट की ट्रेड मैनिपुलेटिव होगी उस वक्त जब मार्केट अप ट्रेंड के अंदर चल रहा हो। जब मार्केट पहले लो ट्रेंड के अंदर चल रहा था दैट टाइम ज्यादातर सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट की ट्रेड काम कर रही थी और उस समय हम लोग सिर्फ शॉर्ट की ट्रेड ले पाते, लॉन्ग की ट्रेड नहीं ले पाते। These are the two things जो आपको रिमेंबर रखनी है, याद रखनी है कि मार्केट जिस ट्रेंड में होगा हमें सिर्फ उसी टाइप की कॉल इस पर्टिकुलर के अंदर आप लोग को स्विंग ट्रेडिंग के तौर के ऊपर लेनी है। ऑब्वियसली स्विंग ट्रेड यानी कि लंबी चलती है और मार्केट हमें पता है कि मार्केट अगर लॉन्ग रन में चल रहा है और ऊपर की तरफ ही जा रहा है तो अगर थोड़े लंबे टाइम तक हमें ट्रेड चलानी है तो ऑब्वियसली वो ऊपर की तरफ ही जाएगी, तो बीच में जो फ्लक्चुएशन आएगी उसे हमें इग्नोर कर देना है। तो उस समय हम लोग शॉर्ट की ट्रेड्स को नहीं ओपन करेंगे। एंड मार्केट जैसी कंफर्मेशन, जैसे यहां पर कंफर्मेशन लिया इस ट्रेड के बाद यहां पर आपका लॉन्ग की ट्रेड क्लोज होती है, दैट मींस लॉन्ग की trades are working very well. इन दोनों इंडिकेटर्स को ट्राई किए, आप लोग को किस हिसाब से ये दोनों इंडिकेटर्स समझ में आते हैं और कैसे प्रॉफिटेबल लगते हैं जरूर कमेंट करके बताइए। और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि वो लोग भी कुछ इस प्रकार की चीजें सीखें और खुद से ट्राई करने की कोशिश करेंगे। जब तक आप खुद से चीजों को ट्राई नहीं करोगे आप लोगों के लिए परफेक्ट इंडिकेटर्स या फिर परफेक्ट सेटअप आप खुद से प्रिपेयर नहीं कर पाओगे, हमेशा दूसरों के भरोसे बैठे रहोगे। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए tata bye bye, have a nice day, जय हिंद, जय भारत।